Audio फोर, नवयुग का मत्स्यावतार। लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित Shriram Sharma Acharya. नए लक्ष्य, नए उद्घोष। मिशन की पत्रिकाओं के पाठक 25 लाख हैं। उस छोटी मंडली द्वारा युग का गोवर्धन उठेगा नहीं। संख्या और क्षमता अनेक गुनी बढ़ाने की आवश्यकता है। संसार भर की सैन्य शक्ति एक करोड़ सैनिकों से कम नहीं, जिनका काम लड़ना भर है, पर जिन्हें सृजन प्रयोजन वहन करना पड़े, उनकी संख्या एवं क्षमता तो और भी अधिक होनी चाहिए। लक्ष्य और उसकी उपलब्धि को ध्यान में रखते हुए संतुलन तभी बैठता है जब संसार में उतने सृजन शिल्पी तो चाहिए ही, जितने की सैनिक साज सज्जा के साथ छावनियों में रहते हैं। सृजन शिल्पियों की संख्या एक करोड़ तक जा पहुँचे तो समझना चाहिए कि नया संसार बसाने की योजना का उपयुक्त आधार खड़ा हो गया। दूर से देखने वालों को यह कार्य असंभव जैसा दिख तो सकता है, पर बात ऐसी है नहीं। साधनहीन अखंड ज्योति पत्रिका बिना विज्ञापन छापी जा भी सकेगी, यह संदेह सभी करते थे। पूजा पाठ के आधार पर खड़ा किया गया छोटा सा संगठन किसी दिन जनमानस की कठिनतम समस्याओं के समाधान की स्थिति में जा पहुंचेगा, इसकी किसी को कल्पना भी नहीं थी। पर चेतना का चक्र घूमता है तो अपने गर्भ में संजोए हुए हर संकल्प को प्रत्यक्ष कर ही दिखाता है। सृजन शिल्पियों का प्रचुर संख्या में उत्पादन भी इसी चेतना चक्र के गति चक्र का एक चरण है, जो पूरा होकर ही रहेगा, अपने लक्ष्य तक पहुंचकर ही विश्राम लेगा। बड़े काम भी प्रायः छोटे बीज के रूप में ही बढ़ते और क्रमशः विस्तार करते हुए वर्षा के बादलों की तरह सुविस्तृत आकाश पर छा जाने की सफलता प्राप्त करते हैं। आरंभ में अखंड ज्योति का प्रथम अंक 500 की संख्या में छापा था। बाद में वह युग की आवश्यकता का पक्षधर सिद्ध होने के कारण मानवीय गौरव गरिमा द्वारा मान्यता मिलने पर सहज विस्तार की गति पकड़ता गया और अब इतना विस्तार कर सका जिसे अपनी शैली के क्षेत्र में अनुपम एवं अद्भुत ही कहा जा सकता है। क्या आगे यह प्रगति क्रम रुक जाएगा? क्या लंबी मंजिल पार करने का लक्ष्य बनाकर चलने वाला कारवां कुछ मील पर ही थककर आगे न चल सकने की असमर्थता प्रकट करने पर पैर पसार देगा? आशंका ऐसी ही दिखने पर भी किसी को यह विश्वास नहीं करना चाहिए कि जिस समर्थ सत्ता ने यह सरंजाम जुटाया है, वह पानी के बबूले की तरह अपने उत्साह का समापन कर बैठेगा। यह विस्तार क्रम रुकने वाला ही नहीं है, नियति के निर्धारण पूरे होकर ही रहेंगे। समय की मांग के अनुरूप पुरुषार्थ। युग संधि की इस बेला में वातावरण क्रमशः अधिक गर्म होता जा रहा है। सृजन शिल्पियों का उत्साह, साहस और पुरुषार्थ किसी सशक्त फव्वारे की तरह उछल और मचल रहा है। निर्धारित गतिविधियां तीव्र से तीव्रतम होती जा रही हैं।
ऐसी दशा में विस्तार का आरंभिक तंत्र भी बहुत गति से अग्रसर होना चाहिए। अखंड ज्योति परिजनों की संख्या बढ़ने का क्रम रुकना नहीं चाहिए। उसे संबंध जनों को रुकने भी नहीं देना चाहिए। इस दिशा में इस वर्ष का सीमित लक्ष्य यह है कि एक से पाँच, पाँच से पच्चीस बनने वाली गुणन अभिवर्धन प्रक्रिया में कहीं कोई व्यवधान पड़ना नहीं चाहिए। अखंड ज्योति के पाठक इस परंपरा को निष्ठापूर्वक निभाते रहे हैं। पहुँचने वाला हर अंक कम से कम पाँच लोगों द्वारा पढ़ा जाता रहे। इसी आधार पर तो 25 लाख के परिकर को अनुपाठकों समेत 25 लाख गिना और अपने परिकर को इतना बड़ा कहा, माना और समझा जाता है। अब एक ऊँची छलांग लगाने का दूसरा सोपान नई चुनौती लेकर सामने आ खड़ा हुआ है। एक से पाँच का सिलसिला मुद्दतों से चलता रहा है। अब एक ऊँची छलांग लगाने का दूसरा सोपान नई चुनौती लेकर सामने आ खड़ा हुआ है। एक से पाँच का सिलसिला मुद्दतों से चलता रहा है। अब पाँच को पच्चीस होना चाहिए। वे अनुपाठक जो दूसरों से मांगकर अपनी जिज्ञासा शांत करते रहे हैं, अब उन्हें बचपन वाली सहायता पर निर्भर रहने की प्रकृति छोड़नी चाहिए और तरुणों जैसी वह रीति नीति अपनानी चाहिए जिसमें देना और बढ़ाना ही कर्तव्य बनकर लग पड़ता है और बढ़े चढ़े पुरुषार्थ की अपेक्षा करता है। एक सदस्य पाँच अनुपाठकों की सहायता करता है। अब अनुपाठकों का एक कदम बढ़ाकर सघन आत्मीयता बनाने के अनुबंध में बांधना चाहिए। स्वयं पूर्ण सदस्य बनना चाहिए और अपनी अपनी पत्रिका के पाँच पाँच अनुपाठक बनाकर पाँच से पच्चीस वाला विस्तार क्रम पूरा कर दिखाना चाहिए। इन दिनों अखंड ज्योति का हर सदस्य और चार नए सदस्य बनाकर अपनी मंडली पाँच की गठित करें। इससे अनुपाठक तो पच्चीस सहज ही हो जाएँगे। इस अभिनव विस्तार के चरण को एक नियमित प्रज्ञा मंडल का गठन ही कह सकते हैं। पाँच सदस्य इस प्रकार चार चार नए साथी बनाकर पच्चीस की मंडली के सूत्र संचालक बन सकते हैं। आज के सदस्य कल स्वयं ही एक प्रज्ञा मंडल के जन्मदाता कहलाने लगे। इतने भर से मिशन एक ही छलांग में, एक ही वर्ष में अपना पाँच गुना विस्तार कर लेगा और अब तक जिस क्रम से सृजन संकल्प पूरा होता रहा है, उसकी तुलना में अगले ही दिनों विकास उपक्रम में पाँच गुनी अभिवृद्धि हो जाएगी। इसी बात को दूसरे शब्दों में यो भी कहा जा सकता है कि जिस गति से पिछले दिनों गतिशीलता का उपक्रम रहा है, उसकी तुलना में अगले दिनों प्रगति का अनुपात पाँच गुना अधिक बढ़ जाएगा। वह सब कार्य एक वर्ष में ही बन पड़ेगा, जिसे पिछली सफलता की तुलना में पाँच गुनी अधिक तीव्र गति से चलने वाली प्रगति कहा जा सके। युग संधि के शेष अगले वर्षों में ऐसी ही सहकारिता का परिचय देते हुए हम उस लक्ष्य तक पहुँच सकेंगे, जिसमें मनुष्य में देवत्व के उदय और धरती पर स्वर्ग के अवतरण की संभावना का प्रतिपादन किया गया है। एक से पाँच, पाँच से पच्चीस वाला विस्तार क्रम रखा जा सकेगा तो कुछ ही छलांगों में हम मत्स्यावतार का उपक्रम अपनाने वाले सच्चे अर्थों में युग साधक बन सकते हैं।
एक से पाँच पाँच से पच्चीस वाला विस्तार क्रम रखा जा सकेगा तो कुछ ही छलांगों में हम मत्स्यावतार का उपक्रम अपनाने वाले सच्चे अर्थों में युग साधक बन सकते हैं। नवसृजन के क्षेत्र में मिलजुल कर वह चमत्कार कर दिखा सकते हैं, जिसे सुनने में तो सर्वसाधारण रुचि लेते हैं, पर व्यवहार में प्रत्यक्ष बन पड़ने की बात को संदेह एवं असमंजस जैसा ही कुछ मानते हैं। उपरोक्त निर्धारण के अनुसार वर्तमान सदस्य यदि चार नए सदस्य बना लेंगे तो अपने प्रज्ञामंडल के एक समर्थ सूत्र संचालक बन जाएँगे। उनमें से पाँच पाँच अनुपाठक मिलाकर पच्चीस का एक समुदाय बन जाएगा और उसकी संयुक्त शक्ति से ऐसा कुछ बन पड़ने की संभावना उग सकती है, जिसे चौबीस अवतारों, चौबीस देवताओं, चौबीस ऋषियों, चौबीस देवियों ने मिलजुल कर एक समग्र अध्यात्म विज्ञान की संरचना की थी और नर वानरों के समूह को मानवीय गरिमा से सुसंपन्न ईश्वर का राजकुमार बनाने का करिश्मा दिखाया था। हमें अपनी पच्चीस की छोटी मंडली को भी ऐसा ही मानकर चलना चाहिए कि बंदर जैसी दिख पड़ने पर भी हनुमान जैसे पराक्रम में समर्थ हो सकेगी।